Hello guys, welcome back to TEAMS4WIN YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू करने वाले हैं जो कि Big Bash League का मैच नंबर सिक्स है सिडनी सिक्सर्स और मेलबर्न रेनेगेड्स के बीच, जो कि सेम वेन्यू पे खेला जाएगा जहां पे मैच नंबर फाइव खेला जाने वाला है। स्ट्राइकर वर्सेस जो मैच है वो स्ट्राइकर्स का मैच है, तो वो होबार्ट हरिकेन्स, तो वो मैच वहाँ पे खेला जाने वाला। सेम मैचेस हैं दोनों ही मैचेस सेम वेन्यू पे, तो कुछ ज़्यादा वेन्यू के बारे में ज़्यादा नहीं डिस्कस करेंगे बिकॉज लास्ट वीडियो में मैंने काफ़ी कुछ उसके बारे में कवर कर रखा है और उससे लास्ट वीडियो में भी पूरा डिटेल में मैंने बताया था, तो ज़रूर जो उसको एलेबरेट करने की मेरी कोई ज़रूरत नहीं है फिर से, तो उससे आपका ही डेटा और टाइम दोनों ही बचने वाला है। तो मैं यहाँ पे उसके बारे में ज़्यादा डिस्कस ना करते हुए टीम्स और जो खास करके इस मैच में खेलने वाले प्लेयर्स हैं उनके बारे में डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। तो ज़रूर जो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना, इन्फॉर्मेशन से भरा वीडियो आपको मिल जाएगा। प्री नोट्स में काफ़ी कुछ डाल रखा है तो एक बार चेकआउट ज़रूर वो कर लेना। वेदर इन्फो मैंने बता दिया क्लियर है और नाइट में भी क्लियर होने वाला है। ओके, पिच बैटिंग बॉलिंग दोनों के लिए खास करके असिस्टेंस है। बैटिंग थोड़ा यहाँ पे बहुत बढ़िया उतना ना हो, लास्ट मैच में नहीं हुआ, और देखना होगा पहला जो मैच है ना, जो स्ट्राइकर्स वर्सेस होबार्ट हरिकेन्स, वो वाला मैच एक बार ज़रूर जो है लाइव देख लेना, या उसका स्कोर देखने के बाद आपको काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो जाएगा इस मैच में क्या कुछ प्रॉबिलिटी हो सकती है। हाँ, स्ट्रिप में भी चेंज हो जाए, जो कि वो मैच में स्ट्रिप यूज़ हो वो सेम स्ट्रिप ना यूज़ हो, लेकिन काफ़ी हद तक सिमिलर सा यहाँ पे जो है सपोर्ट देखने को मिलेगा, चाहे वो बैट्समैन के लिए हो चाहे बॉलिंग के लिए हो। ओके, सो वेन्यू के बारे में हमने सारा डिस्कस कर रखा है तो मैं ज़्यादा यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा, बाकी आपके सामने ही है सारे कुछ स्टैट्स। अगर देख के कुछ खुद से समझना चाहते हो, लास्ट मैच का वीडियो अगर नहीं चेकआउट किया वो चेकआउट कर लेना, अगर नहीं किया तो ज़रूर ये देख के अगर समझ सकते हो बिल्कुल खुद से समझ सकते हो। ओके, इस वेन्यू के ऊपर टीम्स का परफॉर्मेंस क्या है वो देख लेते हैं। सो यहाँ पे टोटल छः मैचेस खेले हैं सिडनी सिक्सर्स ने, जिसमें से चार हारे हैं दो जीते हैं, यानी यहाँ पे इस वेन्यू पे कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है सिडनी सिक्सर्स का। और एवरेज रन रेट पे थोड़ा ध्यान देना सेवन पॉइंट एट फोर, तो ये अराउंड वन सिक्सटी, वन फोर्टी से वन सिक्सटी का स्कोर यहाँ पे दर्शाता है कि ये बन सकता है। ओके, सो मेरे हिसाब से वन फोर्टी, वन फोर्टी, वन फिफ्टी के बीच में बन रहा है स्कोर, तो कुछ खास स्कोर इस वेन्यू पे नहीं माना जाएगा। वैसे वन सेवेंटी प्लस का स्कोर मैंने बताया कि ये एक मैजिकल नंबर हो सकता है, वन सेवेंटी प्लस का स्कोर बनाएं और आराम से इस वेन्यू पे कुछ खास जो है यहाँ पे कर सकते हैं। जो लास्ट मैच है वो चेज़ करते हुए विन किया था अगेंस्ट हरिकेन्स, जो मोस्ट रिसेंट खेला गया था, मोस्ट रिसेंट यानी दिसंबर टेन टू थाउजेंड ट्वेंटी का जो मैच है वो यहाँ पे जो है सिक्सर्स ने, सॉरी यहाँ पे हरिकेन्स ने शायद इस मैच को विन किया था, I guess so, हाँ हरिकेन्स ने इस मैच को विन किया था और यहाँ पे हार गए थे, सिक्सटीन रन से इस मैच को हारा था, तो ये लॉस है। तो देख लो उससे पुराना मैच है जहाँ पे ये भी लॉस किया है अगेंस्ट ए, यहाँ पे हरिकेन्स ही है। सारे कुछ मैचेस जो भी खेले गए वो सारे हरिकेन्स के अगेंस्ट ही खेले गए हैं, और चाहे वो बैटिंग फर्स्ट करे बैटिंग सेकंड करे, यहाँ पे हारते ही लगातार आ रहे हैं। तो मेरे हिसाब से लास्ट के जो मैचेस खेले गए, तीन मैचेस हैं, तीनों ही मैचेस में हारा है। और प्लेयर का इंडिविजुअल परफॉर्मेंस एक बार थोड़ा ध्यान देते हुए चलना, जो करंट स्क्वाड में है वो है बेन डॉर्शियस और ह्यूजेस, और यहाँ पे आपको जॉर्डन सिल्क भी देखने को मिलेंगे। इधर से देखिए आपको ओकीफ देखने को मिलेंगे और ड्वार्शियस देखने को मिलेंगे, ह्यूजेस का फिर से परफॉर्मेंस, और यहाँ पे आप देख सकते हैं एनरिकेस तो नहीं है, जॉश फिलिपे भी नहीं है, करण भी नहीं है। यहाँ पे आपको एडवर्ड्स का परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, विंस का परफॉर्मेंस, और इधर से ड्वार्शियस और ओकीफ के विकेट्स आपको ज़रूर जो है देखने को मिलेंगे। ओके, अभी बात करते हैं मेलबर्न रेनेगेड्स की, जिन्होंने यहाँ पे सात मैचेस खेले हैं और चार जीते तीन हारे हैं। यानी यहाँ पे मोस्ट ऑफ द मैचेस इन्होंने विन किए हैं, जितना लॉस किया उससे एक मैच तो ज़्यादा विन किया। और एवरेज रन रेट पे थोड़ा ध्यान दो, एट पॉइंट फाइव वन, यानी यहाँ पे ये लगभग 160 प्लस का स्कोर हर बार बना रहे हैं, यानी इनके पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। अगर ये पहला बैटिंग करते हैं तो 170 प्लस का स्कोर ये पार कर सकते हैं। तो उस सिनेरियो में मैं थोड़ा रखूँगा अपना जो फेवर है वो मेलबर्न रेनेगेड्स के हक में, जो भी टीम होगी वो मैं मेलबर्न रेनेगेड्स के फेवर में थोड़ा बनाने की कोशिश करूंगा, because head to head में भी आप अगर चेकआउट करेंगे वहाँ पे भी सिक्सर्स आगे ज़रूर हैं, लेकिन रेनेगेड्स का भी परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक वहाँ पे भी बढ़िया रहा है। अगेंस्ट हरिकेन्स इन्होंने मैच खेला मोस्ट रिसेंट इस वेन्यू पे 2019 दिसंबर का मैच है, जहां पे ये 10 विकेट से हार गए थे। दस नहीं ये सात विकेट से लगभग ये हारे थे। तो देख लो यहाँ पे हरिकेन्स से तीन विकेट गिरे, यानी सात विकेट से इस मैच को हारा है। सो ये है फिंच का परफॉर्मेंस था, मार्श का परफॉर्मेंस था, उसके अलावा यहाँ पे बीयू वेबस्टर का परफॉर्मेंस था। ये एक बॉलर इनके लिए स्टैंड आउट बॉलर था, लेकिन करंट स्क्वाड में नहीं है ये कैमरन बॉयस। और यहाँ पे हरिकेन्स के अगेंस्ट रेनेगेड्स ने यहाँ पे इस मैच को भी जो है चेस किया था और कुछ खास नहीं कर पाए थे। आठ आठ विकेट से इस मैच को लगभग जो ये भी हार गए थे। तो ये आठ विकेट से में भी इस मैच को हारा था। तो और यहाँ पे देख लो परफॉर्मेंस वाइज ये प्लेयर्स थे, इंडिविजुअल परफॉर्मेंस के पे आ जाते हैं, कुछ खास यहाँ पे मिला नहीं हमको वेन्यू पे, लेकिन यहाँ पे रेनेगेड्स थोड़ा बेटर परफॉर्म करते हैं, ये ज़रूर हमको देखने को मिला। एरन फिंच आठ इनिंग में 223 रन बना चुके हैं, 40 प्लस का इनका एवरेज है इस वेन्यू पे। उसके अलावा मोसिस हेनरिकेस नहीं है करंट स्क्वाड में। शॉन मार्श हैं जो कि पाँच इनिंग में 125 रन बना चुके हैं इस वेन्यू पे। उसके अलावा जेम्स विंस हैं, दो इनिंग में 111 रन बना चुके हैं, पचपन का इनका एवरेज रहता है इस वेन्यू पे। मार्कस हैरिस करंट स्क्वाड में नहीं है। डेनियल ह्यूजेस हैं जो कि चार इनिंग में 103 रन बना चुके हैं, पच्चीस का इनका एवरेज रहता है इस वेन्यू पे। जॉर्डन सिल्क चार इनिंग में अट्ठानवे रन, बत्तीस के आसपास का इनका एवरेज इस वेन्यू पे होल्ड कर रहे हैं। बॉलिंग सेक्शन से देखेंगे तो कैमरन बॉयस सबसे टॉप पे विकेट टेकर थे, लेकिन करंट स्क्वाड में नहीं है। मॉसिस हेनरिकेस भी नहीं है। केन रिचर्डसन है जो कि छः इनिंग में सात विकेट्स निकाल चुके हैं। उसके अलावा सीन एबॉट नहीं है करंट स्क्वाड में, और यहाँ पे बेन डॉर्शियस हैं जो कि चार इनिंग में पाँच विकेट निकाल चुके हैं। सो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो कि करंट स्क्वाड में हैं और ख़ास करके अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। Aaron Finch, Shaun Marsh, Kane Richardson, James Vince. Match preview काफ़ी कुछ डिटेल में है, एक बार ज़रूर जो है चेकआउट कर लेना। सिक्सर्स की तरफ से अगर मैं की प्लेयर्स की बात करता हूँ तो जैक एडवर्ड्स, जेम्स विंस और बेन ड्वार्शियस, ये कुछ प्लेयर्स हो सकते हैं जो कि आपके की प्लेयर्स में से हो सकते हैं। लास्ट मैच में जैक एडवर्ड्स का ब्रिलियंट परफॉर्मेंस और मोस्ट रिसेंट जो इनके दो प्रैक्टिस मैचेस खेले गए थे अगेंस्ट में भी हरिकेन्स था एक मैच और एक मैच में भी थंडर्स के अगेंस्ट था या स्टार्स के अगेंस्ट, सो उस मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस था और जेम्स विंस भी अच्छा उस मैच में एक, एक मैच में लगभग इन्होंने साठ प्लस का स्कोर बनाया था। बेन ड्वार्शियस ने कंसिस्टेंटली दोनों ही मैच में विकेट्स निकाले थे और लास्ट मैच में भी अच्छे खासे विकेट निकाले थे, तो मेरे हिसाब से आपके की प्लेयर होने वाले हैं। पॉसिबल इलेवन में जॉश फिलिपे ओपन करने वाले हैं जैक एडवर्ड्स के साथ।
जेम्स विंस वन डाउन पे जो कि ओपनर है नेचुरली, और डेनियल ह्यूजेस भी ओपनर हैं। तो ये इनकी चार बैटिंग ऑर्डर है जो कि बहुत ही सॉलिड है। उसके अलावा इनके मिडिल ऑर्डर में बहुत एक्सपीरियंस के साथ जॉर्डन सिल्क है यहाँ पे, उसके बाद डेनियल क्रिश्चियन और कार्लोस ब्रैथवेट। बहुत लंबी इनकी टेल निकल के आएगी जहाँ पे सात या आठ नंबर आप इन इवन यहाँ पे यहाँ पे ड्वार्शियस को भी इंक्लूड कर लो जो कि अच्छे खासे सिक्सेस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे इनकी इतनी लंबी टेल है। उसके अलावा बॉलिंग कोर में ये कुछ प्लेयर्स हैं जो निकल के आते हैं, डेनियल क्रिश्चियन, ब्रैथवेट, ड्वार्शियस और ओकीफ और बेंजामिन मेनेंटी और गुरिंदर संधू, जिसमें से डैनियल क्रिश्चियन जो है शेयर करेंगे ओल्ड बॉल जो कि डेथ के ओवर्स हैं। बेन ड्वार्शियस और डैनियल क्रिश्चियन ये 16 से 20 ओवर के बीच में अपने दो ओवर कंप्लीट करेंगे और उससे पहले जो मैच ओवर्स बचेंगे जहाँ पे यहाँ पे आप कह सकते हैं 14 से 16 के बीच में ओकीफ, मेनेंटी और कार्लोस ब्रैथवेट, ये कुछ बॉलर्स हैं जो कि निकल के आते हैं जो बॉलिंग करा सकते हैं। तो ये थे अभी तक का अपडेट। बाकी यहाँ से रेनिगेट्स की तरफ से बात करते हैं तो रेनिगेट्स की तरफ से की प्लेयर्स एक बार देख लो तो Aaron Finch, Shaun Marsh, Kane Richardson. Last match में भले ही यहाँ पे एरॉन फिंच ने बहुत बढ़िया कुछ स्कोर नहीं किया हो, लेकिन इस वेन्यू पे खास करके आपने देखा 40 प्लस का एवरेज है और हेड टू हेड में भी आप चेक करेंगे बहुत ही बढ़िया इनका एवरेज रहता है और बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है। तो वो और शॉन मार्श जो कि लास्ट मैच में फॉर्म में लग रहे थे और केन रिचर्डसन ने भी बहुत बढ़िया एज एक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस किया था। सो जो इनका पंद्रह मेंबर का मे बी स्क्वाड अनाउंस हुआ है वो आपके सामने है। पॉसिबल इलेवन में देखा जाए तो कुछ खास मैं यहाँ पे चेंजेस नहीं मानता लास्ट मैच से। एरन फिंच और शॉन मार्श ओपन करेंगे, सैम हार्पर इनके विकेट कीपर वन डाउन पे, उसके बाद रेली रूसो ओपन भी करा सकते हैं, ओके। और ब्यू वेबस्टर हैं और जेक फ्रेजर मैकगुक हैं जो कि लास्ट मैच में खेले थे, डेब्यू किया था, और उसके बाद बेनी होवेल इन्होंने भी डेब्यू किया था, और जैक प्रिस्टविट्स और यहाँ पे केन रिचर्डसन, जॉश लेलर और यहाँ से पीटर हेडजोग्लू। तो ये देख लो इनकी जो डेथ बॉलिंग है वो मे बी यहाँ पे केन रिचर्डसन और लास्ट मैच में जॉश लेलर के साथ थी, तो ये दोनों ही may be old ball share करेंगे। उसके अलावा यहाँ पे बेनी होवल भी अपने काउंटी और टी ट्वेंटी ब्लास्ट में काफ़ी हद तक जो है डेथ में बॉलिंग कराते हैं, तो बिल्कुल इनके ऊपर भी ज़रूर जो है ओल्ड बॉल शेयर करने का ज़िम्मा रहेगा किसी न किसी मैच में, जहाँ पे भी इन दोनों में से किसी एक का ऑफ दिन होगा उसमें यहाँ पे बेनी होवल डाल सकते हैं। उसके अलावा लास्ट मैच में पीटर हेडजोग्लू ने भी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस किया हुआ है, तो यहाँ से पीटर हेडोग्लू को भी जो है यहाँ पे अच्छा खासा जो है प्रेफरेंस दिया जाएगा, जहाँ पे भी मे भी हो सकता है न्यू बॉल के साथ इनको ज़्यादा बॉलिंग कराई जाए, okay. So head to head में अगर अभी तक क्या हुआ है वो एक बार चेकआउट कर ले तो 12 मैचेस अभी दोनों ही टीम्स के बीच खेले जा चुके हैं। सिक्सर्स ने यहाँ पे थोड़ा अच्छा रिकॉर्ड है, सिक्सर्स सात जीते हैं और यहाँ पे रेनिगेट्स ने पाँच, यानी सिक्सर्स का ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। रिसेंट टाइम्स में जो मैचेस हुए हैं वो तो चेकआउट करेंगे, लेकिन जो रिसेंट पाँच मैचेस है उसमें सिक्सर्स का तीन दो से यहाँ पे जो है थोड़ा दमखम है, जहाँ पे सिक्सर्स आगे चल रहे हैं रेनिगेट्स से, लेकिन रेनिगेट्स बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है। ओवरऑल भी दो ही मैचेस ज़्यादा हार, मतलब ज़्यादा यहाँ पे जीते हैं सिक्सर्स ने एज़ कंपेयर टू रेनिगेट्स, जहाँ पे रेनिगेट्स का स्क्वाड वैसे देखा जाए तो कुछ खास नहीं था लास्ट सीजन। तो यहाँ पे देख लो एक बार जो मैच हुआ, मोस्ट रिसेंट मैच है सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पे हुआ था ट्वेंटी फोर जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी को, रेनिगेट्स ने 175 बनाया, सिक्सर्स ने 176 यानी चेस करते हुए इस मैच को विन किया था सात विकेट से। परफॉर्मेंस वाइज फिंच का सेंचुरी ज़रूर था लेकिन कुछ खास नहीं कर पाए, एक आदमी कुछ ज़्यादा नहीं कर पाता। Will Sutherland के यहाँ पे आपको रन्स विकेट्स देखने को मिलेंगे। सिक्सर्स की तरफ से फिलिपी के रन्स और यहाँ पे विंस और डेनियल ह्यूज के रन्स, ओकीफ के करंट स्क्वाड से और ड्वार्शेस के विकेट्स। उससे पुराना मैच मार्वल स्टेडियम पे था, रेनिगेट्स 153 154 सिक्सर्स, यानी यहाँ पे भी चेस करते हुए सिक्सर्स ने विन किया। और एक बार चेक करते हैं क्या परफॉर्मर्स थे। सैम हार्पर और शॉन मार्श और ब्यू वेबस्टर, ये थे परफॉर्मर्स करंट स्क्वाड से। सिक्सर्स की तरफ से जॉश फिलिपी के फिर से रन्स, डेनियल ह्यूज, विंस के फिर से रन्स और यहाँ पे ना, नया नाम जुड़ता है जो कि है जॉर्डन सिल्क। फिर से विकेट देखने को मिलेंगे ड्वार्शेस के और लॉयड पोप हैं इस बार करंट स्क्वाड से, तो ये आपको ज़रूर जो है एक स्पिनर का विकेट ज़रूर देखने को मिलेगा। थर्ड मैच यहाँ पे देख लो एक बार, सिक्सर्स यहाँ पे 180 बनाया और 184 यानी यहाँ पे फिर से देखिए इस बार रेनिगेट्स ने चेस करते हुए विन किया, यानी चेस किया विन किया, चेस किया विन किया। लास्ट के तीनों ही मैचेस में जिन्होंने भी चेस किया उन्होंने विन किया है। लेकिन इस वेन्यू पे खास करके 170 प्लस का स्कोर फर्स्ट बैटिंग करते हुए बनाना एक बहुत बढ़िया टोटल हो सकता है और यहाँ पे डिफेंडिंग टीम विन कर सकती है अगर 170 प्लस का स्कोर बना लेती है तो मेरे हिसाब से जीतने के चांसेस ज़्यादा है। सिक्सर्स की तरफ से फिर से देखें जॉश फिलिपे के रन्स और डेनियल ह्यूज के रन्स और जेम्स विंस के रन्स और जॉर्डन सिल्क के रन्स। जो जो कॉमन चीज़ है वो थोड़ा ध्यान देते हुए चलना, कॉमन चीज़ के ऊपर ही आपका जो है मैच टिका होता है। ओकीफ के फिर से विकेट, डॉर्शेस के फिर से विकेट और यहाँ पे मिकी एडवर्ड्स, एबॉट और हेनरी केस तो करंट स्क्वाड में ये तीनों है नहीं। ओके, रेनिगेट्स की तरफ से देखो फिंच के रन्स और हार्पर के फिर से रन्स आपको देखने को मिलेंगे। बॉयज़ का विकेट जो कि करंट स्क्वाड में नहीं है। Okay, fourth match Sydney cricket ground पे मैच था, सिक्सर्स ने 115 बनाए और यहाँ पे फिर से रेनिगेट्स ने चेस करते हुए लास्ट के चार मैचेस में दो बार चेस करते हुए रेनिगेट्स ने विन किया, दो बार चेस करते हुए सिक्सर्स ने विन किया। और परफॉर्मेंस वाइज एक बार चेक करते हैं, जॉर्डन सिल्क, फिलिपे इस बार जो है इन दोनों का नाम है, विंस का नाम नहीं है। ओकीफ के विकेट्स हैं ओके, और यहाँ पे हार्पर के फिर से आपको रेनिगेट्स की तरफ से रन्स देखने को मिलेंगे, रिचर्डसन के विकेट देखने को मिलेंगे। फिफ्थ मैच जो कि बहुत ही पुराना है, 2018 का मैच है, लेकिन फिर भी देखना होगा। सिक्सर्स ने यहाँ पे 132 बनाया और रेनिगेट्स यहाँ पे चेज नहीं कर पाए, यानी डिफेंड करते हुए इस मैच को विन किया था, जो कि ये रेनिगेट्स का ही होम ग्राउंड था। और यहाँ पे जो है इनको इस बार इस सीज़न 2018 का आप अगर स्क्वाड उठा के देखेंगे कुछ खास इनके पास एक्सपीरियंस और जो है यहाँ पे प्लेयर्स थे नहीं, तो उसी के हिसाब से यहाँ पे आराम से विन किया था सिक्सर्स ने। यहाँ पे देखिए सिक्स जॉर्डन सिल्क के फिर से रन देखने को मिलेंगे, फिलिपे के फिर से रन देखने को मिलेंगे, ओकीफ के विकेट्स देखने को मिलेंगे, बेंजामिन मिनेंटी के विकेट देखने को मिलेंगे। सो ये है परफॉर्मर्स। और इधर से आप देखेंगे रिचर्डसन का करंट स्क्वाड से प्लेयर यहाँ पे विकेट्स और मिकांजी हार्वी के कुछ रन्स आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। हेड टू हेड में इंडिविजुअल प्लेयर का परफॉर्मेंस अगर चेकआउट करते हैं तो एरोन फिंच सबसे टॉप पे आते हैं, आठ इनिंग में 228 रन, जैसे मैंने कहा इकतालीस का यहाँ पे एवरेज है। इस वेन्यू पे भी लगभग 40 प्लस का इनका एवरेज रहता है इस वेन्यू पे।
जॉश फिलिपे हैं जो कि पाँच इनिंग में एक सौ छियासी रन बना चुके हैं, सैंतीस के आसपास का इनका एवरेज रहता है। उसके अलावा डेनियल ह्यूजेस सात इनिंग में एक सौ पैंसठ रन, सत्ताईस का एवरेज। उसके बाद जॉर्डन सिल्क आठ इनिंग में एक सौ इकतालीस रन, अट्ठाईस का एवरेज। उसके बाद सैम हार्पर जो कि चार इनिंग में 112 रन बना चुके हैं 28 के एवरेज के साथ। और जेम्स विंस हैं, चार इनिंग में सतानवे रन बना चुके हैं 24 के एवरेज के साथ। बॉलिंग सेक्शन से देखा जाए तो यहाँ पे ड्वार्शियस हैं, आठ इनिंग में दस विकेट निकाल चुके हैं, अट्ठारह साढ़े अट्ठारह का स्ट्राइक रेट। उसके उसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो इनका नाम हटा दो तो ये विड्रॉ कर लिया नाम, तो इनका नाम हटा देते हैं। ओकीफ हैं, छः इनिंग में सात विकेट और इनका भी उन्नीस के आसपास का स्ट्राइक रेट है। उसके अलावा केन रिचर्डसन छः इनिंग में छः विकेट्स जो कि चौबीस के स्ट्राइक रेट के साथ। उसके अलावा यहाँ पे कुछ खास करंट स्क्वाड से ये प्लेयर्स तो करंट स्क्वाड में है नहीं, तो इनका नाम हटा देते हैं। तो ये कुछ प्लेयर निकल के आते हैं जो कि आपके करंट स्क्वाड से ज़रूर निकल के आएंगे। हेड टू हेड शॉर्टलिस्ट में भी वही नाम है, Aaron Finch, Josh Philippe, Jordan Silk, Sam Harper, Ben Dwarshuis. तो ये कुछ आपके शॉर्टलिस्टेड करंट स्क्वाड से प्लेयर निकल के आते हैं। मैचअप्स में आप देखेंगे कुछ खास मैचअप्स नहीं है। स्टीव ओकीफ सैम हार्पर के अगेंस्ट दस बॉल में दो बार आउट किया हुआ इनको, और केन रिचर्डसन जॉर्डन सिल्क को दो बार आउट किया हुआ है सत्रह बॉल में चौदह रन देके। Will Sutherland Josh Philippe को दो बार आउट किया हुआ है ग्यारह बॉल में दस रन देके। तो ये कुछ तीन मैचअप्स निकल के आए जो कि खास लगे मेरे को, तो मैंने आपके सामने रख दिए हैं। सो यहाँ तक जो है स्टैटिस्टिकल और टैक्टिकल वीडियो खत्म होता है। अभी चलते हैं Dream11 पे, फर्दर वहीं पे टीम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो अभी तक पसंद आ गया हो और जो भी मेहनत मैंने की है वो आपको कुछ भी अगर आ, सही लगी हो तो ज़रूर जो वीडियो को लाइक करो अप्रिशिएट करने के लिए, और साथ ही साथ कमेंट ज़रूर करके बताना क्या कुछ आपको पसंद आया वीडियो में और क्या कुछ चेंजेस आप देखना चाहते हैं। फर्दर हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए जाना अगर पहली बार विजिट कर रहे हो हमारे चैनल को। यहाँ पे ऐसे ही टैक्टिकल एनालिटिकल वीडियो आपको देखने को मिलेंगे आने वाले सारे ही मैचेस और सारे ही स्पोर्ट्स के लिए। सो, ये कुछ मेरी टीम निकल के आती है जो स्मॉल लीग के लिए मैंने अभी तक फॉर्म किया हुआ है। फर्दर इसमें बहुत सारे चेंजेस मेरे हिसाब से हो सकते हैं, जहां पे टॉप लाइनअप के बाद मेरे हिसाब से बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड का जो भी फैसला होगा उसके अकॉर्डिंगली मैं चेंजेस करूंगा। अगर चेस करते हैं मेलबर्न रेनेगेड्स तो इनके फेवर में मैं अपनी टीम नहीं रखूंगा, मैं अपनी टीम जो है सिडनी सिक्सर्स के फेवर में ले जाऊंगा। लेकिन एज ऑफ now मैं मान के चल रहा हूँ अगर बैटिंग फर्स्ट रेनेगेड्स करते हैं और ये 170 प्लस का स्कोर बनाने में सक्षम रहते हैं तो उस सिनेरियो में ये टीम काफ़ी हद तक वर्कआउट कर सकती है, जहां पे मे बी जैक एडवर्ड्स जल्दी आउट हो जाए, जॉश फिलिपे या जैक एडवर्ड्स में से कोई एक जल्दी आउट हो सकता है। मेरे हिसाब से जॉश फिलिपे भी मेरे इस टीम में फिट नहीं बैठ रहे, जहां पे मैं यहाँ पे दो से तीन बॉलर जो है मैं अपने यहाँ पे रेनेगेड्स के लेके चल रहा हूँ और उसमें से स्ट्राइक बॉलर्स ही मैंने रखे हुए हैं। तो जॉश फिलिपे यहाँ पे मेरे को रखना उतना इस टीम में ख़ास नहीं लग रहा, लेकिन फिर भी विकेट कीपिंग से कुछ पॉइंट ज़रूर ये ऐड कर देंगे तो उस सिनेरियो में आपके लिए एक अच्छे सेफ ऑप्शन भी हैं। अगर रखना है तो बिल्कुल इनको स्मॉल लीग में आप रखें, because ये एक अच्छे ज़्यादातर हाई सिलेक्शन है, तो मेरे हिसाब से इनको रखना सेफ ऑप्शन में से रहेगा।
और हार्पर को मैंने रखा हुआ है और डेनियल ह्यूज़ को मैंने रखा है, एडवर्ड्स को मैंने नहीं लिया इस टीम में और ह्यूज़ को मैंने लिया हुआ है। इनके जगह जॉर्डन सिल्क भी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं, अगर लेना ट्राई करना चाहते हो बिल्कुल उनको ट्राई करो। विंस फॉर्म में है और क्लासिक बैट्समैन है तो ज़रूर इनको मैं ट्राई करूँगा, ज़रूर स्मॉल लीग में ड्रॉप नहीं करूँगा। काफ़ी ज़्यादा रिस्क आपको नहीं लेना है बिकॉज़ अच्छे खासे प्लेयर्स को आपको ट्राई करना है। जैक एडवर्ड्स को ड्रॉप कर दिया, वही खासा बड़ा रिस्क रहेगा। और यहाँ पे एरॉन फिंच को मैंने वाइस कैप्टन इसलिए रखा बिकॉज़ इस वेन्यू पे और हेड टू हेड में दोनों ही जगह चालीस प्लस का एवरेज होल्ड कर रहे हैं। और शॉन मार्श को भी वाइस कैप्टन आप बना सकते हो, अगर आपकी इच्छा है तो ज़रूर आप इनको भी वाइस कैप्टन बना के चल सकते हो। दोनों में अच्छा ऑप्शन है, आ, मेरे हिसाब से दोनों ही अच्छे ऑप्शन है। तो मैं एरॉन फिंच के साथ जा रहा हूँ, आप शॉन मार्श के साथ भी जा सकते हैं। ब्यू वेबस्टर तीन, दो से तीन ओवर बॉलिंग कराएंगे और ख़ास करके पाँच छठे सात नंबर पे बैटिंग करने आएंगे, तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छे बैट्समैन भी हैं ये और बॉलिंग भी अच्छी खासी करा लेते हैं। तो इनको मैंने अपना ऑलराउंडर सेकंड ऑलराउंडर प्रेफर किया है। डेनियल क्रिश्चियन छठे नंबर पे बैटिंग कर सकते हैं, पाँच छठे नंबर इनका भी बैटिंग आता है। और ये जो है चार ओवर डेथ में भी बॉलिंग, मतलब दो ओवर डेथ में बॉलिंग कराएंगे और दो ओवर मिडल में बॉलिंग कराएंगे, तो अच्छे ऑप्शन बनते हैं मेरे हिसाब से बैटिंग बॉलिंग दोनों हिसाब से। तो ये एक अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन है। उल्टा भी कर सकते हो, एरॉन फिंच को कैप्टन बना के वाइस कैप्टन डेनियल क्रिश्चियन के साथ जा सकते हो, या बैट्समैन के साथ ही अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अगर आप एक्सपेक्ट करते हैं दोनों ही तरफ से आपको अच्छे खासे रन बनने, बनने को मिलेंगे तो ज़रूर जो है आप कैप्टन अपना जो है कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों ही अपने बैट्समैन सेक्शन से बना सकते हो, बैट्समैन विकेट कीपर सेक्शन से बना सकते हो। बॉलर सेक्शन में मैंने यहाँ पे लेलर, ड्वॉर्शेस और रिचर्डसन को लिया हुआ है। इन फेवर मैंने यहाँ पे थोड़ा रेनिगेट्स की तरफ रखा हुआ है अपना टीम। बाकी यहाँ से अगर लेलर की जगह ओकीफ अगर फिर से स्टार्ट करते हैं इस मैच में तो ज़रूर जो ओकीफ को मैंने रख, मैं रखूँगा, ट्राई करूँगा ज़रूर उनको। उसके अलावा यहाँ पे आ, कुछ ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है। बेंजामिन मेनेंटी एक अच्छे ऑप्शन बन जाते हैं, बच जाते हैं, तो उनको भी आप ट्राई कर सकते हो। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो कि मैं सजेस्ट करूँगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मैंने बताया। स्मॉल लीग में विंस मार्श और डेनियल क्रिश्चियन, इनके ऊपर आप ज़रूर जो है रिस्क ले सकते हो। ग्रैंड लीग्स में हार्पर, फिलिपे, डेनियल ह्यूजेस और जॉर्डन सिल्क हैं। और उसके अलावा यहाँ पे कुछ और ऑप्शन भी बता देता हूँ जिनके ऊपर आप अपना जो है ले सकते हैं रिस्क। जैक एडवर्ड्स रखना चाहते हो बिल्कुल अपने हिसाब से, इनकी जगह आप यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे आप इनको ले सकते हो स्वैप करते हुए। उसके अलावा यहाँ पे मैं बता देता हूँ, ये जो जस्टिन अवेंडानो प्लेयर हैं ये <clears throat> इनको अंडर एस्टिमेट मत करना, ये बहुत ही डिस्ट्रक्टिव इनिंग खेल सकते हैं, काफ़ी हद तक लंबे तगड़े प्लेयर हैं। इनको आपने अगर खेलते हुए देखा होगा तो पता ही होगा ये क्या कुछ कर सकते हैं, लेकिन अभी तक कुछ खास नहीं किया, एक ही मैच खेला है, कुछ खास नहीं कर, कर पाए। ओपन कराते हैं तो उस सिनेरियो में अच्छे ऑप्शन बचेंगे, बाकी यहाँ से मेरे को मिडल ऑर्डर में ये कहीं पे भी अच्छे नहीं लगते। ओपन कराएंगे तभी अच्छे हो सकते हैं। बाकी यहाँ से कार्लोस ब्रैथवेट ये एक अच्छा बंदा बन सकता है, अगर आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर रहे हो सिक्सर्स के फेवर में तो ज़रूर ट्राई करो। उसके अलावा यहाँ पे कुछ खास मेरे पास ऑप्शन नहीं बचते जो कि आपको मैं ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूं। बेंजामिन मेनेंटी एक अच्छा ऑप्शन है, लॉयड पोप एक अच्छा ऑप्शन है। उसके अलावा पो आपने देखा ओकीफ के बीच बीच में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है, एक दो विकेट एक दो विकेट हमेशा निकाल रहे हैं, तो इनको ज़रूर आप ट्राई कर सकते हो। लेलर की जगह अगर रख के ट्राई करना चाहते हो, अगर सिक्सर्स के फेवर में बना रहे हो तो इनको आप ट्राई करो। बाकी यहाँ से लेलर भी डेथ में बॉलिंग कराने वाले प्लेयर हैं तो इनको मैं लेके चल रहा हूँ। कैमरॉन बॉयस अगर खेलते ना ये बहुत बढ़िया होते, और यहाँ पे आप कह सकते हैं जैक्सन बर्ड अगर खेलते वो भी बढ़िया होते, लेकिन करंट स्क्वाड में वो दोनों ही अवेलेबल नहीं है।
विल सदरलैंड आते हैं प्लेइंग इलेवन में तो ये भी एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे कुछ ज़्यादा मैं ऑप्शन आपको दूंगा नहीं। तो ये है मेरे स्मॉल लीग के और ग्रैंड लीग के कुछ टिप्स और मेरे स्टैटिस्टिक्स जो भी थे मैंने आपके सामने रख दिए। वीडियो और मेहनत कुछ भी अगर पसंद आई तो ज़रूर जो वीडियो लाइक करना और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। और फाइनल टीम और अपडेट सब कुछ आपको telegram पे मिलेंगे तो ज़रूर जो वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। सारे स्पोर्ट्स वहाँ पे फ्री में आपको टीम मिलेगी सारे स्पोर्ट्स के लिए और बीच बीच में हम जो है गिव अवेज वगैरह सब कुछ वहाँ पे ऑर्गेनाइज करते रहते हैं, ज़रूर जो वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या डायरेक्ट आप telegram पे सर्च कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे लिखा हुआ है TEAMS4WIN, सर्च करोगे आपको telegram पे हमारा चैनल मिल जाएगा, जहाँ पे एक लाख से ज़्यादा बंदे ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आपने अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया आप फटाफट ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो बस इतने ही थे अपडेट्स इस वीडियो में, फर्दर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Love you three thousand.